27 अप्रैल 2021 के करंट अफेयर करेंगे इस क्लास में। उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे, ये सब टॉपिक कवर करेंगे हम। फर्स्ट टॉपिक है हमारा Chad. ये कंट्री है जी अफ्रीका, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसमें एक कंट्री है, देश है। ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इसके प्रेसिडेंट है उसकी मृत्यु हो गई है। अब इसके अराउंड कौन कौन सी कंट्री बॉर्डर लगाती हैं ये याद रखना हमें। और एक यहाँ पे लेक Chad है, मतलब झील है जी ये Chad नाम की, इसी के नाम पे इस कंट्री का नाम है Chad. और इसकी कैपिटल है जी एन डी जमेना, इसकी कैपिटल है, ये याद रखना है। इसके अराउंड लीबिया, नाइजीर और नाइजीरिया, कैमरून, कार और ये सूडान। ये सूडान में एक दारफुर इसी का पार्ट है, दारफुर रीजन है। ये UPSC एक बार पूछ चुकी है मैच द फॉलोइंग में दारफुर रीजन को। ये सूडान जो कंट्री है उसी का पार्ट बनाता है। तो इसके अराउंड कौन सी कंट्री है ये आपको याद रखना है। ये इसलिए न्यूज़ में जी हमने देख लिया। इसके प्रेसिडेंट थे इद्रिस देबी, इनकी डेड मतलब डेथ हो गई है, अभी डेड हो गए हैं ये। नॉर्थ सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है जी और लैंड लॉक कंट्री है। लैंड लॉक कंट्री का मतलब है जी चारों तरफ लैंड से घिरी हुई है, भूमि से, उस कंट्री को लैंड लॉक बोलते हैं जब कोई कंट्री समुद्र से ही नहीं लगती, मतलब इसी का कोई पार्ट सी से, ओशियन से, किसी से नहीं लगता। ये बॉर्डर कौन कौन सी कंट्री लगाती हैं जी ये हमने देख लिया ऑलरेडी। और ये जो अफ्रीका में जी जो लेक Chad है ये सेकंड लार्जेस्ट वेटलैंड है, मतलब आर्द्र भूमि है, सबसे दूसरे नंबर की सबसे बड़ी आर्द्र भूमि है लेक Chad, ये आपको याद रखना। और इसकी कैपिटल हमने देख चुके हैं। नेक्स्ट है हमारा Virafin. Virafin एक टैबलेट है जी, गोली है टैबलेट। किस लिए दी जा रही है ये? अभी इंडिया में इमरजेंसी यूज के लिए इसको approval दे दिया है, मतलब अनुमति दे दी है कि इंडिया में इसका यूज होगा, प्रयोग होगा। किसने दी है? देखो जी, कोई भी दवाई को approval कौन देता है ये आपको ये डिपार्टमेंट, ये ऑफिस है जो याद रखना है, drug controller general of India. ये जी किसी भी दवाई को यूज करना है उसको परमिशन approval ये देते हैं जी drug controller general of India. तो इसने जी अभी approval दे दिए। ये जाइडस काडिला कंपनी का नाम है, ये टैबलेट बनाती है Virafin नाम की। ये किस लिए यूज की जाएगी जी? कोविड नाइन्टीन के लिए यूज की जाएगी, क्योंकि ये जो Virafin टैबलेट है जी बहुत ही कारगर मानी जा रही है ये टैबलेट। इसमें क्या हुआ है, ये एक pegylated interferon alpha two B इसका पूरा नाम है जी, पेगल ये पूरा नाम जो लिखा हुआ है Virafin का ही। ये क्या काम करती है जी, पेशेंट में रिकवरी के, फास्टर रिकवरी के लिए काम करती है, मतलब जल्दी से रिकवरी हो जाती है, जल्दी ठीक हो जाता है कोविड का पेशेंट। और एक सबसे ज़रूरी बात यह है कि जो ऑक्सीजन की जो अभी कमी आ रही है ना हमारे देश में, कि ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, मान लो किसी को सिम्टम अच्छे खासे हैं, लक्षण बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं और सांस लेने में परेशानी है, तो Virafin टैबलेट क्या है जी, ये ऑक्सीजन की सप्लीमेंट की जो ज़रूरत है उसको रिड्यूस कर देती है, मतलब पेशेंट को ऑक्सीजन लेने की ज़रूरत नहीं होगी अगर माइल्ड सिम्टम है थोड़े बहुत, तो ये ऑक्सीजन की डिमांड को रिड्यूस करेगी। इसलिए इसको टैबलेट को जी Virafin नाम की टैबलेट को परमिशन दी है। तो किस लिए यूज होती है ये आप याद रखना बस आपको। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है अपना एक्सरसाइज वरुण 2021। ये वरुण नाम की एक्सरसाइज मिलिट्री एक्सरसाइज है जी, बाईलेटरल।
ये इंडिया और फ्रांस की नेवी के बीच में होती है जी। अभी नाइनटीन्थ एडिशन हुआ इसका, अरेबियन सी में हुआ है जिस ये कंडक्ट हुई है। इससे पहले जी इंडियन नेवी की और फ्रांस की जी एक एक्सरसाइज हुई थी जिसका नाम है ला पेरोज एक्सरसाइज। ये यूएस, ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ मिलके हुई थी, जो ला पेरोस है, मतलब चार कंट्री के साथ मिलके हुई थी। लेकिन ये जो वरुण है सिर्फ दो कंट्री के साथ मिलके हुई है। इसमें क्या करते हैं जी, दोनों कंट्री की जो नेवीज हैं, मतलब नौसेना है समुद्र में, वो सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड की जाए जी, अपनी एक दूसरे के आदान प्रदान करते हैं, प्रोवाइड करते हैं इन्फॉर्मेशन वगैरह। इसके साथ ही फ्रांस के साथ और इंडिया की कोई और भी एक्सरसाइज है जी, मतलब और भी बहुत सारी एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज, जैसे डिजर्ट नाइट 21 और गरुड़। ये इंडियन आर्मी और फ्रांस की आर्मी है जो उसके बीच में जी, सॉरी एयरफोर्स के बीच में, इंडियन एयरफोर्स और फ्रांस की एयरफोर्स के बीच में है। इंडियन आर्मी के बीच में जी शक्ति, इंडियन आर्मी और फ्रांस की जो आर्मी है दोनों के बीच में शक्ति होती है। और वरुण एक्सरसाइज अभी हमने देखा नवल एक्सरसाइज है, इंडियन नेवी और फ्रांस की नेवी के साथ होती है। कुछ और इंपॉर्टेंट बायलैटरल एक्सरसाइज है जी जो इंडिया और बाकी कंट्रीज के साथ होती हैं, जैसे स्लाइनेक्स है, ये श्रीलंका और इंडिया के बीच में होती है जी एक्सरसाइज। और नेक्स्ट है जी ये बोंगो सागर और इन बी एन कॉर्पोरेट, ये बांग्लादेश के साथ होती है जी। एक जिमबैक्स है जी या जिमैक्स, जिमैक्स बोलते हैं, जापान और इंडिया के बीच में। नेक्स्ट है जी आपकी नसीम अल बहर, ये ओमान के और इंडिया के बीच में। देखो इंडिया एक कंट्री और बाकी की जो कंट्री उसी के बीच में जी। इंद्र रसिया और इंडिया, ये जैर अल बहर कतार इंडिया, समुद्र शक्ति होती है जी इंडोनेशिया। देखो जी समुद्र शक्ति इंडोनेशिया और इंडिया के बीच में, और सिर्फ शक्ति होगी, सिर्फ शक्ति, शक्ति है सिंपल, तो शक्ति किसके बीच में होगी, इंडिया और फ्रांस के बीच में, ये आपको याद रखना है। इंडो थाई कॉर्पोरेट, ये इंडिया और थाईलैंड के बीच में। इमकॉर इंडिया मलेशिया के बीच में, सिम्बैक्स इंडिया और सिंगापुर के बीच में, और ओसिनडेक्स इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के साथ होती है जी ये एक्सरसाइज। ये मिलिट्री एक्सरसाइज हैं, कुछ इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ में रहती हैं जी, इनको आपको याद कर लेना। चलते हैं नेक्स्ट पे। देखो ये अगर आप capf की तैयारी कर रहे हो ना, असिस्टेंट कमांडेंट की, तो उसमें ये बहुत पूछी जाती है जी एक्सरसाइज कौन सी किसके बीच में है, उसके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर UPSC के सिविल सर्विस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें बहुत ही रेयर चांस होते हैं, लेकिन पूछ ले तो कुछ कह नहीं सकते जी। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है अपनी, नेक्स्ट है जी अपना topic what happen to Armenians in 1915। ये न्यूज़ हम पहले भी कवर कर चुके हैं, अभी न्यूज़ में इसलिए क्योंकि यूएस ने स्वीकार कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया कि अर्मेनिया के साथ जो जी नाइंसाफ़ी हुई थी और इसके बहुत सारे लोगों को मार दिया था टर्की ने। ये अर्मेनिया देखो जी यहाँ पे कंट्री है, लैंडलॉक कंट्री है अर्मेनिया, यहाँ पे टर्की के साइड में, और ये टर्की है जो ब्लैक सी के साथ बॉर्डर लगाता है और मेडिटेरेनियन सी के साथ बॉर्डर लगाता है टर्की। ये मेडिटेरेनियन सी और ब्लैक सी के बीच में है टर्की। यहाँ पे जी ये जो ये रीजन है, यहाँ पे कुछ अर्मेनिया के लोग रहते थे जी, वर्ल्ड वार हुआ था उससे पहले, मतलब लेट नाइनटीन सेंचुरी में और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में यहाँ पे इस एरिया में बसे हुए थे अर्मेनिया के कुछ लोग। तो टर्की ने ऐसे, मतलब अर्मेनिया ऐसा आरोप लगाता है, मतलब बोलता है कि टर्की ने हमारे लोगों को मारा था, जीनोसाइड किया था जी। जीनोसाइड का मतलब है जी नरसंहार, एक साथ बहुत सारे लोगों को मार देना, killing of the number of people in, मतलब इन वन टाइम, एक साथ बहुत सारे लोगों को मार देना, नरसंहार या जीनोसाइड बोलते हैं जी। तो जीनोसाइड कर दिया था अर्मेनिया के पीपल का, तो इसलिए इसे जर ये अर्मेनियन जीनोसाइड भी बोलते हैं जी, अर्मेनियन जीनोसाइड। तो इसलिए अभी न्यूज में इसलिए जी यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं जो बिडेन, उन्होंने ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर दिया है कि जो अर्मेनिया के लोग थे उनकी मास किलिंग हुई थी, और किसने मारा था, ऑटोमन तुर्क, ऑटोमन एम्पायर है जी, उस टाइम पे रहा करता था जब फर्स्ट, फर्स्ट वर्ल्ड वार से पहले ऑटोमन एम्पायर था, ऑटोमन साम्राज्य, मतलब किंग थे जी यहाँ के राजा, वो उसे ऑटोमन साम्राज्य बोला जाता था टर्की में जिसका रूल था। तो इसने अभी यूएस ने, अमेरिका ने स्वीकार कर लिया कि हाँ अर्मेनियन के लोगों को 1915 से 16 के बीच में बहुत सारे लोगों को मारा टर्की ने, टर्की ने मारा जी, जिसे एक्ट ऑफ जीनोसाइड कहा कि नरसंहार, एक साथ बहुत सारे लोगों को मारना। लगभग 1.5 मिलियन, 15 लाख अर्मेनियन लोगों को मारा था, ऐसा एस्टिमेट लगाया जा रहा है जी। ऑटोमन एम्पायर ने मारा था वर्ल्ड, जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था जी उसके दौरान, उसके अर्ली पीरियड में। फर्स्ट वर्ल्ड वार तो पता ना आपको कब हुआ, 1914 से लेकर 1918 तक, इस बीच की बात हो रही है जी। टर्की का रिस्पॉन्स क्या है जी, टर्की कहता है देखो जी हम इसे एक्नॉलेज करते हैं कि that atrocities were committed against Armenian, कि अर्मेनियन के अगेंस्ट क्या है एट्रोसिटीज, अत्याचार हुए थे, लेकिन वो डिनाई करते हैं जीनोसाइड को कि उन्होंने कोई नरसंहार नहीं किया था, एक साथ बहुत सारे लोगों को नहीं मारा था, जो लगभग 15 लाख लोगों को बोल रहे हो कि आप हमने 15 लाख लोगों को मारा था, one five five, one point five million लोगों को, तो उसको टर्की अस्वीकार करता है जी, एक्सेप्ट नहीं करता, रिजेक्ट करता है इसको। टर्की के फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है जो बिडेन से, जो यूएस के राष्ट्रपति हैं जी, प्रेसिडेंट है, जो बिडेन से बोला कि भाई साहब आपके पास कोई ऐसा लीगल एविडेंस नहीं है, कोई भी एविडेंस का मतलब है जी प्रूफ, आपके पास सबूत नहीं है, लीगल बेसिस नहीं है, तो आप कैसे कह सकते हो कि हमने जो अर्मेनियन के लोगों को मारा था। रीज़न क्या जी, रीज़न बिहाइंड देखो ऑलरेडी हम पहले भी पढ़ चुके हैं। लेट नाइनटीन्थ और ट्वेंटीथ सेंचुरी में क्या हुआ था, अर्मेनियन के बहुत सारे लोगों को मारा था और ये ग्रेट पावर का विक्टिम बन गया था एक तरह से, मतलब जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हो रहा था तो इसने भी उस दौरान में इसके लोगों को मारा गया। जो ऑटोमन एम्पायर था नाइनटीन सेंचुरी में डिक्लाइन कर रहा था, मतलब इसका पतन हो रहा था जी, ऑटोमन एम्पायर का रूल था टर्की में। तो अर्मेनियन ने क्या किया था, अर्मेनियन जो रूरल, रूरल, रूलर था जी उसने, उसने क्या किया था, अर्मेनियन को रसिया का क्लोज टीज मानता था, मतलब अलाय मानता था टर्की उस टाइम पे। तो इस तरह टर्की ने जो ऑटोमन एम्पायर था अर्मेनियन को एज ए फिफ्थ कॉलम की तरह देखा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान। तो जो रिजेंटमेंट थी जी वो स्टार्टेड हो गई रूसो और टर्की वार में। रूसो और टर्की वार मतलब रसिया और टर्की का युद्ध हुआ था 1877 और 1878 के बीच में। तो इन दोनों के बीच में एनिमी रिजेंटमेंट मतलब इनके बीच में दुश्मनी स्टार्ट हो गई जी रसिया और टर्की के बीच में। उसके बाद टर्की और रसिया के युद्ध के बाद ट्रीटी ऑफ बर्लिन हुई जी, मतलब बर्लिन की संधि हुई, जिसमें ये माना गया कि जो सुल्तान अब्दुल अहमद सेकंड ये राजा थे जी टर्की के, इनसे कहा गया कि आप जो अर्मेनियन पीपल आपके एरिया में रहते हैं टर्की में, उन, उस एरिया में आप रिफॉर्म करोगे, डेवलपमेंट लाओगे जी, सुधार करोगे, और ये गारंटी दोगे कि जो अर्मेनियन के लोग टर्की में रहते हैं ना उन्हें किसी से खतरा नहीं होगा, और सिक्योरिटी प्रोवाइड करोगे अर्मेनिया के पीपल को, किससे, कुर्ड्स और सिरकासियन, ये लोग हैं जी कुर्ड के, कुर्ड एक प्रजाति के लोग हैं और सिरकासियन, इन लोगों से सुरक्षा प्रदान करोगे अर्मेनिया के लोगों को जो टर्की में रहते हैं। तो इस ट्रीटी में ये रखा गया। तो टर्की ने ऐसा माना जी ठीक है, लेकिन हुआ क्या जी, सुल्तान ने कुछ ऐसे मतलब कुछ साइन देखे कि जो अर्मेनिया वो रसिया के ज़्यादा क्लोज जा रहा है, और रसिया टर्की और रसिया का तो युद्ध हो चुका था 1877 में, 1877 में, तो रसिया के क्लोज जा रहा था अर्मेनिया कंट्री, तो अर्मेनिया को एज ए वो एनिमी देखने लगा, राइवल कंट्री देखने लगा, क्योंकि रसिया राइवल कंट्री थी। तो लेटर अक्टूबर 1914 में टर्की ने जब फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हुआ तो जर्मनी की साइड ये आ गया जी, मतलब टर्की ने जर्मनी का साथ दिया फर्स्ट वर्ल्ड वार में, और जर्मनी और टर्की एक साथ हो गए। तो ओटोमन एम्पायर था जी, उसको डिफीट देखने को मिली, मतलब हार हो गई इसकी ओटोमन एम्पायर की, रसिया ने हरा दिया जी। रसिया दूसरी पार्टी थी, दूसरी पार्टी के बीच में रसिया, यूके ये एक साथ थे जी, और टर्की जर्मनी एक साथ थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। तो बैटल ऑफ सरीकामिश हुई जी, सरीकामिश का युद्ध हुआ जी, लड़ाई हुई सरीकामिश की बैटल। उसमें 1915 में, 1915 जनवरी 1915 में रसिया ने अर्मेनिया को हरा दिया इस, इस, इस बैटल में, इस लड़ाई में, बैटल ऑफ सरीकामिश में। तो उस टाइम पे फिर जी टर्की पे ये ब्लेम लगाया गया कि टर्की ने जो अपनी डिफीट की वजह से, क्योंकि अर्मेनिया रसिया के साथ था, ऐसे साइन देखने को मिल रहे थे टर्की को, तो टर्की ने अर्मेनिया के लोगों को मारा था वहाँ पे 1914 में, और 1914-15 से लेके 18 तक। तो जब इस एक्ट को बोलते हैं जी जीनोसाइड ऑफ अर्मेनियन, मतलब एक्ट ऑफ जीनोसाइड, लोगों का नरसंहार किया, मतलब लगभग 15 लाख लोगों को मारा था उस टाइम पे। तो टर्की ने सीरीज ऑफ अटैक किए जी अर्मेनिया के ऊपर। तो ये था जी सारी स्टोरी। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा PM care. PM care एक फंड है जी। फंड का मतलब इसमें मनी जमा करते हैं जी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए। ये 2020 में बनाया गया जी, जब कोरोना आया था, कोरोना के काल में 2020 में बनाया गया। तो ये फंड अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इस फंड में से जी लगभग पाँच Pressure swing adsorption medical oxygen generation plant लगाने के लिए बोला है। मतलब 551 ऐसे प्लांट लगाए जाएँगे जो ऑक्सीजन जनरेट करेंगे। जैसे आपको पता होगा जी, न्यूज़ देखते होंगे थोड़ी बहुत आप, तो ऑक्सीजन की कमी हो रही है पूरे देश में कोविड नाइन्टीन के पेशेंट के लिए। तो इसने अभी फंड अलोकेट किया है इस पीएम केयर फंड ने कि लगभग पाँच सौ इक्यावन ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएँगे जो ऑक्सीजन जनरेट करेंगे, ऑक्सीजन पैदा करेंगे जी। इसमें लगभग 201 करोड़ रुपए का फंड अलोकेट किया जी ऐसे, और अभी इंस्टॉलेशन किए गए हैं। पहले भी इससे, मतलब इससे पहले भी जो अभी पाँच सौ इक्यावन नए प्लांट लगाने के लिए बोला है, इससे पहले एक सौ बासठ प्लांट ऐसे लगा चुके हैं ओनली ऑक्सीजन जनरेट करने के लिए, जिसमें 201 करोड़ रुपए फंड दिया था पीएम केयर फंड से। अब ये पहले दो चीज़ जानेंगे हम इसमें, प्रेशर स्विंग एडजॉर्प्शन टेक्नोलॉजी क्या है और पीएम केयर फंड क्या है। पहले जानेंगे ये टेक्नोलॉजी क्या है। देखो जी, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है ये pressure adsorption technology, pressure swing adsorption. Adsorption का मतलब हो जा, होता है जी टू कलेक्ट एट सरफेस, मतलब सतह पर कुछ चीज़ इकट्ठा करना, एडजॉर्प्शन का मतलब। प्रेशर आप जानते हो दबाव, स्विंग मतलब झूलना। अब इसमें क्या है जी, ये कोई झूला वूला नहीं है, ये टेक्नोलॉजी ऐसी है कि मिक्सचर ऑफ गैसेज होंगी, उस गैसेज में से कुछ गैस को सेपरेट किया जाएगा। मतलब कुछ गैस होंगी जी, इसमें बहुत सारी गैस मिक्स है और कुछ गैस को सेपरेट कर लिया जाएगा। इसका मेन मकसद है ऑक्सीजन बनाना, उन गैस से निकालना। ये ऑपरेट होगा जी नियर एम्बिएंट टेम्परेचर पे। ये नियर एम्बिएंट टेम्परेचर का मतलब है जी जितना रूम में टेम्परेचर होगा, रूम में मान लो रूम में आपके 32 डिग्री टेम्परेचर है, उसी टेम्परेचर पे ये क्रिया कराई जाएगी कि गैस को सेपरेट किया जाएगा, मिक्सचर ऑफ गैस से सम गैसेज को सेपरेट किया जाएगा। नियर एम्बिएंट टेम्परेचर का मतलब जितना रूम में टेम्परेचर है, कुछ एडिशन नहीं करेंगे टेम्परेचर का। ये डिफर है जी significantly from cryogenic distillation technology से, मतलब एक टेक्नोलॉजी दूसरी भी है क्रायोजेनिक डिस्टिलेशन टेक्नोलॉजी, ये भी किस लिए काम करती है, गैस को सेपरेशन करने के लिए, मतलब गैस को अलग करने के लिए, मिक्सचर ऑफ गैस को। तो दो टेक्नोलॉजी आपको याद रखनी है जी, सिर्फ इतना पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड है, क्रायोजेनिक डिस्टिलेशन टेक्नोलॉजी और अभी जो पढ़ रहे हैं प्रेशर स्विंग एडजॉर्प्शन टेक्नोलॉजी। ये दोनों टेक्नोलॉजी गैस को अलग करने से हैं, तो ये आपको याद रखना है। लेकिन जो प्रेशर, प्रेशर जो ये है जी प्रेशर स्विंग एडजॉर्प्शन टेक्नोलॉजी, वो इस टेक्नोलॉजी से अलग है, डिफर है, अलग है, क्रायोजेनिक डिस्टिलेशन टेक्नोलॉजी से अलग है, ये चीज़ आपको याद रखनी है इसमें। नेक्स्ट जी इसमें है कि स्पेसिफिक एड, ये एडजॉर्बेंट मटेरियल हैं जो, जैसे कि जियोलाइट होगा, इसमें मटेरियल होगा जी, एक्टिवेटेड कार्बन होगा, मॉलिक्यूलर सीव्स होंगे, ये क्या करेंगे, इनको ट्रैप किया जाएगा, मतलब एक तरह से इकट्ठा किया जाएगा इनको, और फिर एड एडजॉर्ब किया जाएगा जी इनको टारगेटेड गैस स्पीसीज को हाई प्रेशर पे, मतलब हाई प्रेशर दबाव बनाया जाएगा, उस प्रेशर पे इन सारे मॉलिक्यूलर कार्बन वगैरह ये हैं, इनको इकट्ठा किया जाएगा और जो भी हमें गैस इंपॉर्टेंट है चाहिए उनको सेपरेट किया जाएगा। इस प्रोसेस में क्या होगा जी, जो स्विंग्स टू लो प्रेशर, पहले हाई प्रेशर पे इनको इकट्ठा किया जाएगा, फिर लो प्रेशर पे इनको दोबारा से छोड़ दिया जाएगा लो प्रेशर करके, और जो हमें चाहिए गैस उस गैस को इकट्ठा कर लिया जाएगा, समझे। तो इस, ये इस तरह से यूज होगी। नेक्स्ट है अपना पीएम केयर।
PM care एक फंड है जी, इसके जो चेयरमैन होते हैं जी प्राइम मिनिस्टर होते हैं खुद। इसकी फुल फॉर्म है प्राइम मिनिस्टर, पीएम से प्राइम मिनिस्टर, केयर से citizen assistance and relief in emergency situation, PM care की फुल फॉर्म। इसे कोविड नाइन्टीन आया था जी तब इसे सेटअप किया गया था इस फंड को। 27 मार्च 2020 में इसको बनाया गया था। और ये एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है जी, मतलब चैरिटेबल ट्रस्ट है, कोई भी इसमें दान कर सकता है, दान कर सकता है, कोई भी डोनेशन दे सकता है जी। डोनेशन का मतलब दान कर सकता है, कंट्रीब्यूशन। और जो भी इसमें डोनेट करता है ना इस फंड में, मान लो आपने दस रुपये करे किए जी, दस रुपये किए आपने इसमें दान दिए, तो उस, उस राशि पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, हंड्रेड परसेंट टैक्स एग्जम्पशन है। मतलब मान लो जी कोई वन करोड़ रुपए कमाता है एक महीने में, उसकी सैलरी है, या बिजनेस से कमाता है वन करोड़ रुपए, अगर वो मान लो जी कुछ पैसे जमा कर दें इसमें पचास लाख, तो पचास लाख पे आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। ऐसा इसमें हंड्रेड परसेंट टैक्स एग्जम्पशन दिया गया है जितना आप कमाते हो, समझे। जो पीएम केयर फंड है जी ये डिफरेंट होगा, इससे पहले एक इमरजेंसी फंड और है, prime minister national relief fund, ये भी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए इसमें से मनी ली जाती है जी, पैसा, और डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। मान लो जैसे साइक्लोन आ गया, कुछ आ गया, तो इसमें से दी जाती है सहायता करने के लिए स्टेट्स को। तो इसी तरह से ये इससे डिफर है जी, इससे अलग है, डिफरेंट है पीएम केयर फंड। नेक्स्ट क्या करता है जी, इसको एडमिनिस्टर कौन करता है? देखो इसका जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं जी प्राइम मिनिस्टर, एक्स ऑफिशियो का मतलब है जी जो जिस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर होंगे वो automatically automatically PM care fund के भी चेयरमैन बन जाएंगे, अध्यक्ष बन जाएंगे जो प्राइम मिनिस्टर होंगे। जैसे अभी नरेंद्र मोदी जी प्राइम मिनिस्टर हैं तो ऑटोमेटिक इसके चेयरमैन बन जाएंगे। कुछ इसके ट्रस्टी एज ए ट्रस्टी काम करते हैं जी, एक्स ऑफिशियो ट्रस्टी फंड, मतलब इसके मेंबर है जी कुछ, कौन कौन से, एक तो डिफेंस मिनिस्टर है जी, रक्षा मंत्री, एक होम अफेयर मिनिस्टर है मतलब गृह मंत्री, और एक फाइनेंस मिनिस्टर मतलब वित्त मंत्री। ये तीन मिनिस्टर इसके एज ए मेंबर की तरह, ट्रस्टी की तरह काम करेंगे। ट्रस्टी का मतलब है जी इसके फंड के बिहाफ पे काम करेंगे, मतलब इनके कोई पैसा इनका नहीं है, बस फंड के दूसरों को देने के लिए, सहायता करने के लिए एज ए बिहाफ जो काम करते हैं उन्हें बोलते हैं ट्रस्टी। चलते हैं जी नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है जी अपनी Cybercrime volunteer programme. देखो जी एक प्रोग्राम है जो यूनियन होम मिनिस्ट्री ने चलाया था, लेकिन अभी क्या है जी इसमें एक आरटीआई डाली गई थी और होम मिनिस्टर से इंफॉर्मेशन मांगी गई, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि देखो जी हमारी कोई ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि जो वॉलंटियर हैं, वॉलंटियर का मतलब होता है जी, पहले ये समझो आप, वॉलंटियर का मतलब जो अपनी मर्जी से काम करते हैं, बिना सैलरी वैलरी कोई नहीं दी जाती। मान लो सैलरी भी दें तो अपनी मर्जी से ही काम करते हैं जी ये वॉलंटियर। जैसे मान लो जी आपके कॉलेज में कोई फंक्शन हो रहा और आप सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए एज ए वॉलंटियर काम करोगे जी, तो ये एज ए वॉलंटियर होते हैं जी जैसे। और साइबर क्राइम का मतलब है जी जो इंटरनेट के जरिए क्राइम होते हैं, या आपके कंप्यूटर से डेटा चुरा लिया, इमेज, फोटो या कोई पीडीएफ फाइल, या आपके फ़ोन से कोई डेटा चुरा लिया, ये साइबर क्राइम होते हैं जी, साइबर अपराध। तो एक प्रोग्राम चलाया जी इन अपराधों को रोकने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। उसके थ्रू कुछ वॉलंटियर को चुना जाएगा, मतलब चूज किया जाएगा, जो भी मान लो अपनी मर्जी से एज ए वॉलंटियर काम करना चाहे कि साइबर सिक्योरिटी से गवर्नमेंट की हेल्प करे, गवर्नमेंट की सहायता करे, तो एज ए वॉलंटियर ये स्कीम चलाई गई जी प्रोग्राम। तो इसमें यूनियन होम मिनिस्ट्री ने यह कहा कि भाई साहब ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, कोई सेंट्रलाइज एक लिस्ट हम तैयार करें, मेंटेन करें, मतलब एक लिस्ट ऐसी कि जिसमें वॉलंटियर के सब के नाम हो कि कौन कौन वॉलंटियर काम कर रहा है होम मिनिस्ट्री के अंडर। तो ऐसे कोई ये यूनियन होम मिनिस्ट्री की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने ये बोला। क्यों बोला? क्योंकि जी जो पुलिस है ना, पुलिस पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है और सेवन्थ शेड्यूल में आता है जी, स्टेट सब्जेक्ट है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट पुलिस पे लॉ बना सकता है कानून, तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। और इस तरह से जो लिस्ट है जी वॉलंटियर की, वो कौन करेंगे, मेंटेन स्टेट करेंगे, ऐसा बोला। ये न्यूज़ में इसलिए था जी, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के जरिए जी एप्लीकेशन डाली गई कि टोटल वॉलंटियर कितने हैं ये बताया जाए Cybercrime volunteer programme में। तो ये प्रोग्राम चलाया गया था जी as a national cyber crime reporting portal की तरह। इसमें मिनिस्ट्री सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह क्या जी डायरेक्टली रेस्पेक्टिव स्टेट्स वगैरह और यूनियन टेरिटरी से मांगती है साइबर क्राइम को रोकने के लिए। Cybercrime volunteer programme क्या है जी, देखो पहले एक सेंटर है Indian cyber crime coordination centre, I four C shortcut में बोलते हैं। इस प्रोग्राम ने ये प्रोग्राम को एनविसेज्ड किया, मतलब इस प्रोग्राम को एक तरह से चलाया कि Cybercrime volunteer programme होगा जिसमें पूरी कंट्री से डिफरेंट पार्ट से खुद वॉलंटियर सिटीजन को इनवाइट किया जाएगा, जो वॉलंटियरली वॉलंटरीली मतलब अपनी मर्जी से काम करने की इच्छा रखेंगे, सर्व करेंगे, नेशन की सेवा करेंगे कि जो साइबर क्राइम को लड़ने से, मतलब इन साइबर क्राइम को कैसे रोका जाए, सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड की जाए, इसके लिए गवर्नमेंट की सहायता करेंगे। तो ऐसी स्कीम चलाई गई। ये वॉलंटियर रजिस्टर होते हैं जी, और जो ये सर्विस यूटिलाइज करते हैं ना, रेस्पेक्टिव स्टेट और यूटी को देते हैं जी, उनकी रिक्वायरमेंट जितनी होती है, मतलब स्टेट में और यूटी में, यूनियन टेरिटरी में या स्टेट में, राज्य में ही काम करते हैं जी, राज्य में ही रजिस्टर होते हैं ये। ये प्रोग्राम टारगेट करता है जी लगभग 500 पर्सन क्या है जी, ऐसे वॉलंटियर चूज किए जाएँगे जो इंटरनेट पे जो अनलॉफुल कंटेंट होता है उसको रिमूव करने के लिए, जैसे इलीगल एक्टिविटी हो रही है जी इंटरनेट पे के जरिए, उनको रोकने के लिए ये 500 पर्सन वॉलंटियर की तरह चूज किए जाएँगे इस स्कीम में। ये वॉलंटियर क्या काम करेंगे जी, इनका रोल और फंक्शन क्या होगा वॉलंटियर का, देखो जी ये कॉन्फिडेंशियली मेंटेन करेंगे, मतलब स्ट्रिक्ट इन पे क्या है जी लॉ एक तरह से लागू होगा कि जो वॉलंटियर होंगे ये कोई भी इंफॉर्मेशन लीक नहीं करेंगे गवर्नमेंट की, समझे। जो भी स्टेट नोडल ऑफिसर होगा, मतलब स्टेट के जो भी ऑफिसर होंगे उनके अंडर ये काम करेंगे और जो भी डायरेक्शन दी जाएगी वॉलंटियर को उसकी डायरेक्शन पे काम करेंगे। और किसी का भी, किसी भी प्रोग्राम के जो कंडीशन और टर्म है जी, जो रूल्स हैं, उसके अगेंस्ट काम नहीं करेंगे। अगर मान लो जी इसके अगेंस्ट काम करते जा, पाए जाते हैं तो इनको सज़ा मिल सकती है वॉलंटियर को। तो वॉलंटियर जी कोई भी ना तो पब्लिक स्टेटमेंट जारी करेंगे कि वो इस प्रोग्राम के अंडर एसोसिएटेड है, मतलब पब्लिक में आप किसी को ये नहीं बता सकते कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर मैं ये वॉलंटरी काम कर रहा हूँ साइबर सिक्योरिटी को रोकने के लिए, क्योंकि ये कॉन्फिडेंशियल है, एक तरह से सीक्रेटली, सीक्रेटली मिशन चलाया जा रहा है एक तरह से कि पब्लिक को नहीं बताओगे आप ये, तो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है From the using the name of ministry of home affairs, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का नाम नहीं लोगे आप कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के गृह मंत्रालय के अंदर काम कर रहे हो आप और इस प्रोग्राम में एसोसिएटेड हो, जो सोशल मीडिया और पब्लिक प्लेटफॉर्म पे इंप्लीमेंट होगा जी। इसकी कंसर्न क्या है जी, तो अब परेशानी क्या है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है जी, no information available on how the ministry will ensure that programme is not misused. मतलब इसमें कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, ऐसी सूचना नहीं दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा कि जो ये प्रोग्राम है मिसयूज नहीं किया जाएगा इसका। जैसे मान लो जी किसी की इन्फॉर्मेशन आपने ले ली और मान लो कोई अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी है, उसके अगेंस्ट आप मान लो इस इन्फॉर्मेशन को यूज करो, मिसगाइड करो, तो इसमें कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है कि इस जो भी डेटा आप कलेक्ट करोगे किसी का भी वो मिसयूज नहीं होगा, ऐसा कुछ कहीं पे नहीं लिखा गया इसमें प्रोग्राम में। नेक्स्ट है जी, no process in place for withdrawal of complaint. मान लो जी एक बार किसी ने कंप्लेंट कर दी साइबर क्राइम के रिगार्डिंग और कोई ऐसा प्रोसेस नहीं है वो विदड्रॉ कर सके, मतलब अपनी कंप्लेंट वापस ले सके, ऐसा कोई इसमें प्रावधान नहीं है, प्रोविजन नहीं है। कोई भी डेफिनेशन नहीं दी गई है जी अनलॉफुल कंटेंट की, मतलब इलीगल जो कंटेंट, अवैध कंटेंट है जी, कानून के विरुद्ध कंटेंट है जो इंटरनेट पे है, वो उसकी कोई डेफिनेशन ही नहीं है, परिभाषित नहीं किया गया कि कौन सी एक्टिविटी एंटी नेशनल एक्टिविटी होगी जी, ये नहीं दिखाया गया इसमें, मतलब राष्ट्र के विरुद्ध कौन सी एक्टिविटी होगी। तो इस तरह से जो ये प्रोग्राम है एक तरह से सुप्रीम कोर्ट का एक केस है जी, उसको वॉयलेट करता है, उसका उल्लंघन करता है। सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है जी एक केस में, Shreya Singhal versus Union of India का केस था 2013 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि मान लो जी जब भी कोई ऑनलाइन स्पीच पे वगैरह पे रेस्ट्रिक्शन होंगी जी, ये इंश्योर करेंगी कि उसकी जो क्या जी राइट है फ्री स्पीच ऑन इंटरनेट जो राइट है जी उसको क्रिमिनलाइज ना किया जाए, समझे। मतलब एक तरह से ये है जी, जो भी मान लो फ्री स्पीच का राइट मिला हुआ है ना अंडर आर्टिकल 19 कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, जो फंडामेंटल राइट है, तो ये स्टेट क्या है जी इस राइट को रेस्ट्रिक्ट नहीं करेगा, इस पर कोई लिमिट नहीं लगाएगा और इन्हें क्रिमिनलाइज नहीं करेगा, मतलब क्रिमिनल नहीं बनाएगा कि इंटरनेट पे जो फ्री स्पीच है, मान लो किसी ने इंटरनेट पे जी पोस्ट कर दिया किसी मतलब कोई गवर्नमेंट की पॉलिसी के अगेंस्ट, तो उसको आप एंटी नेशनल बता के उसके राइट का उल्लंघन नहीं करोगे। तो ये एक तरह से पॉलिसी क्या है जी इसके अगेंस्ट है Shreya Singhal versus Union of India case के अकॉर्डिंग। तो यही था जिसमें चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है Compulsory Licensing. Compulsory Licensing जी एक प्रोविजन है, एक लॉ है। ये रसिया में भी एक लॉ जी, रसिया भी Compulsory Licensing करती है और हमारे इंडिया में की बात हो रही है अभी। इंडिया में हमारा एक पेटेंट एक्ट है जी, पेटेंट एक्ट, उसमें एक Compulsory Licensing की प्रोविजन है, मतलब प्रावधान है, धारा है Compulsory Licensing की। इसमें होता क्या है, इसमें ये होता है जी, जैसे मान लो जी कोई मान लो नई दवाई बनाई है किसी ने, टैबलेट बनाई है, जैसे मान लो कोरोना की कोई दवाई नहीं है जी अभी, कोरोना को दूसरी दवाइयों को यूज किया जाता है ठीक करने के लिए, और कोई मान लो जी कोरोना की दवाई बना दे, तो कोरोना की दवाई जैसे ही बना देगा तो उसे मान लो इस पेटेंट जो है जी world wide world W T O भी रिकॉग्नाइज करता है, जिसे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो 1995 में बनी थी, तो इस पेटेंट मान लो जी उसे पेटेंट मिल जाएगा 20 साल के लिए। पेटेंट का मतलब ये है जी उसे राइट मिल जाएगा, अधिकार कि 20 साल वो अपनी मन मर्जी से इसे बेचेगा और जितना दाम रखेगा और रखेगा, प्राइस कोई भी प्राइस रख सकता है जी इसका 20 साल तक, और यही कंपनी मैन्युफैक्चर करेगी। मान लो जी एक कंपनी ने कोरोना की दवाई बनाई, समझे, तो ये होता है जी पेटेंट। अभी ये कंपलसरी लाइसेंस न्यूज में इसलिए क्योंकि रसिया ने ये प्लानिंग किया है कि कोविड नाइन्टीन के लिए हम इंडिया को ऑक्सीजन जनरेटर और कंसनट्रेटर भेजेंगे और ड्रग भेजेंगे जी इंडिया के पास। इंडिया को कौन सी ड्रग भेजेंगे? ड्रग का मतलब है जी दवाई, रेमडेसिविर ये दवाई भेजेंगे। ये यूएस की एक कंपनी का पेटेंट लिया हुआ है जी रेमडेसिविर का, मतलब यूएस की कंपनी के पास इसका पेटेंट है ये जो दवाई है। और जब पेटेंट है तो पेटेंट का मतलब 20 साल तक वो कंपनी बेचेगी, लेकिन इसको, लेकिन इस पेटेंट को साइड में रखते हुए रसिया ने ये, ये डिसीजन लिया है कंपलसरी Licensing के अंडर कि हम इंडिया को ये दवाई एक्सपोर्ट करेंगे। अभी यूएस की एक कंपनी है जी उसके पास है जिसका नाम है ये जीलार्ड साइंस इंक, ये कैलिफोर्निया बेस्ड कंपनी है, मतलब कैलिफोर्निया एक स्टेट है जी, किसमें, यूएस में, अमेरिका में। वहाँ पे एक कंपनी है जो ये रेमडेसिविर दवाई बनाती है और उसके पास लाइसेंस है इसका दवाई बनाने का, कि इसके पास पेटेंट है इसका। लेकिन जो रेमडेसिविर है जी ये क्लियर कर दी गई थी कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के लिए by the US Food and Drug Administration, मतलब यूएस का एक डिपार्टमेंट है जी, इसने रेमडेसिविर को मतलब अच्छा दवाई की तरह यूज किया कि ये कोविड नाइन्टीन को ठीक करने में सहायक हो सकती है। तो अक्टूबर 2020 में यूएस ने इसको परमिशन दे दी थी इस दवाई को, रेमडेसिविर को, कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट के लिए यूज किया जाए। तो रसिया की गवर्नमेंट ने भी इसको यूज किया जी, लेकिन अभी कंपलसरी लाइसेंस के रिगार्डिंग मतलब इसको इंडिया को देने के लिए कहा है। कंपलसरी लाइसेंस का हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं जी, क्या होता है, एक ऐसा लाइसेंस इशू किया जाता है जी, मान लो किसी के पास पेटेंट है तब भी ये लाइसेंस इशू किया जा सकता है, दूसरी कंपनी को दे देंगे कि भाई साहब आप इस दवाई को बनाओ, भले ही उसके पास पेटेंट है, और बिना विदाउट उसकी परमिशन के, जो ऑनर है ना, मालिक है जो उस दवाई का, उसकी परमिशन भी नहीं लेंगे। पेटेंट के रूल क्या बोलते हैं कि अगर कोई मान लो कोई दूसरी कंपनी इसे मैन्युफैक्चर करना चाहती है तो इससे परमिशन लेगी। मान लो ए कंपनी ने बनाई है और बी कंपनी बनाना चाहती है इस दवाई को, तो ए का पास पेटेंट है, जैसे मान लो रेमडेसिविर का, तो रेमडेसिविर की मैन्युफैक्चर करने के लिए बी कंपनी परमिशन लेगी ए कंपनी से, तब बना सकती है। लेकिन कंपलसरी Licensing ये परमिशन देती है बिना उसकी परमिशन के, ए कंपनी की परमिशन के बिना परमिशन के ये मैन्युफैक्चर कर सकते हैं जी। अगर मान लो नीड है, इमरजेंसी है किसी देश में और कोई दवाई मान लो उपलब्ध नहीं है, या तो है ही नहीं वो रेमडेसिविर, या फिर वो दवाई का प्राइस इतना ज़्यादा है कि उस कंट्री में अफोर्ड नहीं कर सकते, मतलब मान लो बीस हज़ार की एक टैबलेट है जी, वो नहीं खरीदना चाहेंगे, वो फिर अपनी कंपनी को किसी को लाइसेंस दे देंगे आप मैन्युफैक्चर करो और आप बीस रुपये में बेचो जी इस टैबलेट को। ऐसा हुआ था जी, कैंसर की दवाई आठ हज़ार रुपये की एक टैबलेट बिक रही थी और अब फिर उसे इंडिया में मैन्युफैक्चर किया गया और फिर वो बहुत ही कम दामों में सौ, दो सौ, चार सौ रुपये में बेची गई, सेल की गई हमारे इंडिया में। पहले भी हो चुका है ऐसा।
तो इंडिया का एक एक्ट है जी 1970 का, इंडियन पेटेंट एक्ट, ये और एक एग्रीमेंट है जी, agreement on trade related aspect of intellectual property rights, ये डील करते हैं कंपलसरी Licensing से। ये जो बाद वाला पढ़ा ना एग्रीमेंट, ये वाला, ये डब्ल्यू टी ओ में है जी, डब्ल्यू टी ओ का एक एग्रीमेंट है, समझौता है, और ये हमारा इंडिया का एक्ट है। दोनों कंपलसरी लाइसेंस को रिकॉग्नाइज करते हैं, पहचान देते हैं। तो कंपलसरी Licensing तब दी जा सकती है, मान लो किसी को पेटेंट लिए तीन साल हो गए हैं जी, और तीन साल से वो अब दवाई बेच रहा है, और फिर मान लो वो अफोर्ड नहीं कर सकती कोई कंट्री इतने प्राइस में, और या फिर उपलब्ध ही नहीं है किसी कंट्री में, तब दे सकती है तीन साल के बाद। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है Deep Time Project. ये क्या है जी, बस छोटा सा प्रोजेक्ट है। क्या है, फ्रांस में जी कुछ ये लोग हैं जी, ये लोगों ने क्या किया है, एक केव है गुफा, गुफा में ये कम से कम पंद्रह दिन तक रहे जी, अलग आउटसाइड वर्ल्ड से कोई कांटेक्ट नहीं। यहाँ पे जो बिजली, यहाँ पर लाइट प्रकाश हो रहा है ना, लाइट जल रही है, ये बिजली भी इन्होंने खुद बनाई, इलेक्ट्रिसिटी भी, खाना पीना पंद्रह दिन के लिए सब कुछ लिया है ना, इन्होंने टाइम बाहर से टाइम देखा ना कुछ, यहाँ पे पंद्रह दिन तक ही यहीं पे रही जी। बस ये है जी Deep Time Project, पंद्रह दिन के लिए जी, मतलब पंद्रह पीपल रहे चालीस दिन चालीस नाइट के लिए, सॉरी पंद्रह दिन के लिए नहीं, चालीस दिन और चालीस नाइट के लिए रहे, पंद्रह पीपल थे टोटल, पंद्रह लोग रहे थे यहाँ पे। यहाँ पे टेंट लगाया जी, इलेक्ट्रिसिटी खुद कॉन्टेक्ट किसी से नहीं रखा। और इन्होंने किस लिए किया ये प्रोजेक्ट, इसलिए क्या ये देखना चाहते हैं कि जो लोगों का टाइम का परसेप्शन है वो कैसे चेंज होता है अगर मान लो बाहर किसी वर्ल्ड से, वर्ल्ड मतलब आउटसाइड वर्ल्ड से किसी से कांटेक्ट ही ना रहे, ना इन्वायरमेंट से का, ना किसी लिविंग कंडीशन से, किसी से कांटेक्ट ना रहे तो। तो बस इसमें यही देखा गया जी। इसके लिए एक प्रोजेक्ट है ह्यूमन एडेप्शन इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूट है जी, एक इंस्टीट्यूट, उसके साइंटिस्ट ने ये जो Deep Time Project एक्सपेरिमेंट किया गया जी फ्रांस में अभी, जिसमें ये देखा गया है कि लोग अपने आप को कैसे अडेप्ट कर सकते हैं कोई भी मान लो ड्रास्टिक चेंज आ जाए लिविंग कंडीशन और इन्वायरमेंट में। इसका मतलब ये है जी, अडेप्ट का मतलब है किसी भी सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को ढाल लेना। जैसे मान लो गर्मी आ गई तो अपने बॉडी अपने आप अडेप्ट कर ले, अपने आप को ढाल ले उसी हिसाब से, सर्दी आ गई तो उसी हिसाब से कर ले। तो ये, ये देखा गया कि अगर मान लो कुछ इन्वायरमेंट में, पर्यावरण में चेंज आ जाए, कुछ अचानक से बदलाव आ जाए, तो पीपल कैसे अपने आप को ढाल सकते हैं उस कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो इसमें बस ये एक्सपेरिमेंट किया गया है। चलते हैं जी अब क्वेश्चन करने, इतने ही टॉपिक थे हमारे आज के। क्वेश्चन है जी आज का पहला क्वेश्चन है ये बताना, इसराइल कौन कौन सी कंट्री के साथ बॉर्डर लगाता है जी। आपके ऑप्शन है Saudi Arabia, Egypt, Turkey, Jordan, Lebanon. देखो जी सऊदी अरबिया से बॉर्डर नहीं लगाता क्योंकि बीच में जॉर्डन आ जाता है और टर्की तो बहुत ही दूर है, तो दो चार पाँच हमारा करेक्ट ऑप्शन है इसमें, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट बताना जी आपको बर्ड सेंसस हुई है अभी फिलहाल, तो इसमें कुछ माइग्रेटरी बर्ड हैं जो उनकी जो जनसंख्या है जी वो घटी है, डिक्लाइन हो गई, तो उसके क्या क्या कारण है ये बताना जी आपको। पहला कारण कह रहा है जी ह्यूमन की जो फुटप्रिंट है इंक्रीज हो रहा है जी, मतलब ह्यूमन पॉल्यूशन ज़्यादा फैला रहा है, ये कारण है। माइग्रेटरी बर्ड का जो जी हैबिटेट है, मतलब उसका निवास है, उसमें डिस्टर्बेंस हो रहा है।
जो वाटर चेस्टनट है जी वाटर बॉडीज़ में, वो उसका कल्टीवेशन की वजह से, क्योंकि वाटर बॉडीज़ में वाटर चेस्टनट उगाए जा रहे हैं, कल्टीवेशन किया जा रहा है, उसकी वजह से वाटर बॉडीज़ का जी जो वाटर लेवल है वो इंक्रीज हो रहा है, इसकी वजह से इनकी जनसंख्या डिक्रीज हुई है क्या डिक्लाइन हुई है माइग्रेटरी बर्ड की। माइग्रेटरी बर्ड ऐसे होते हैं जी जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस में चले जाते हैं कुछ समय के लिए या परमानेंटली चले जाते हैं, माइग्रेट हो जाते हैं। तो आपको बताना जी कौन कौन से कारण है इसके माइग्रेटरी बर्ड के डिक्लाइन होने के, कम होने के इनकी पॉपुलेशन। 1 2 3 1 2 1 2 4 या ऑल ऑफ द अबव। इसका डी आंसर है जी, सारे के सारे इसके रीजन है, आपको याद रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट बताना जी dairy, national dairy development board के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दी हुई है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है कौन सी है जी, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है सही। आपकी पहली स्टेटमेंट बोल रही है कि ये एक इंस्टीट्यूशन है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ऐसा संस्था है जो नेशनल इंपॉर्टेंस के लिए काम करती है और पार्लियामेंट ने एक एक्ट बना के, कानून बना के इसे सेटअप किया था, बनाया गया था इस बोर्ड को। नेक्स्ट बोल रही है ये कोऑपरेटिव प्रिंसिपल पे काम करती है जी, मतलब सहायता करती है फार्मर वगैरह को, कोऑपरेटिव होती हैं जो फार्मर की, उनके साथ मिलकर काम करती है। नेक्स्ट करिए जी, ये ऐसे प्रोग्राम चलाती है जिससे जो वुमन फार्मर है, मतलब महिला जो किसान हैं, उनको ट्रेन करती है जी, साइंटिफिक नॉलेज प्रोवाइड करती है, एनिमल हेल्थ वगैरह को कैसे सही रखा जाए, क्लीन मिल्क प्रोडक्शन कैसे किया जाए, तो वुमन किसान की सहायता करती है ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। आपको बताना जी कौन सा करेक्ट है, इसमें तीनों के तीनों करेक्ट हैं जी, डी सारे के सारे सही हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है अपना, आपको ग्राम सभा के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दी हुई है जी, आपको करेक्ट बताना कौन सी है। पहली कह रही है ग्राम सभा में क्या है जी, ये इसलिए बनाई गई ग्राम सभा कि ताकि विलेज लेवल पे गवर्नमेंट्स, जो विलेज लेवल पे क्या है जी, लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ाया जा सके। जो विलेज में जो less privileged section of society रहता है, मतलब जो पुअर पीपल, गरीब जो लोग अलग, मतलब गवर्नमेंट से अलग बिल्कुल रहते हैं जी, दूर दराज के इलाकों में, उनको गवर्नमेंट में इंक्लूड किया जा सके। तो ये इसलिए ग्राम सभा का एक तरह से काम करता है। ग्राम सभा होती है जी जितने भी 21 ईयर से ऊपर लोग होते हैं, यानी कि 18 ईयर से मान लो जी, 18 ईयर से ऊपर, क्योंकि 18 ईयर से ऊपर लोगों को वोट देने का अधिकार हो जाता है। तो किसी भी गांव में 18 ईयर से जो वोट देने का अधिकार है उन सबको मिला के ग्राम सभा बोलते हैं उनको। तो ग्राम सभा की डेफिनेशन भी याद रखनी है कि 18 साल से लोग ऊपर लोग जितने भी गांव में रहते हैं जी, जो वोट करते हैं वहाँ सरपंच के लिए, उन सबको ग्राम सभा बोलते हैं जी मिला के। नेक्स्ट इसमें स्टेटमेंट है जी कि जितना भी मान लो गांव के अंदर जो भी रोड वगैरह बनाने हैं वो सब ग्राम पंचायत की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जो ग्राम पंचायत होती है सरपंच की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारे गांव में जितने भी रोड वगैरह वो बनाए। नेक्स्ट स्टेटमेंट बोल रही है ग्राम पंचायत क्या है जी, टैक्स वैक्स जनरेट करती है जी, शॉप वगैरह पे हाउस टैक्स लगा के या वाटर फी ले लेके, कुछ क्लीन वाटर फी लेके, ये कुछ टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा करती है जो पंचायत में खर्च करती है जी। आपको बताना जी कौन सा करेक्ट है, 1 2 1 3 2 3 या ऑल ऑफ द अबव। देखो जी सारे के सारे करेक्ट हैं, डी करेक्ट आंसर है, एक्सप्लेनेशन हमने देख लिया। नेक्स्ट आपको बताना है जी ग्राफीन, ग्राफीन की कुछ प्रॉपर्टी है जी, ये बताना आपको कौन कौन सी प्रॉपर्टीज इनमें से करेक्टरिस्टिक सही है ग्राफीन की। पहली स्टेटमेंट बोल रही है graphene only one atom thick atom है, मतलब ग्राफीन क्या है जी, ये एक, एक एटम की तरह ही पतला सा एक मेटल है ये मान लो आप।
नेक्स्ट कह रहा है कि it is a carbon material with high conductivity. ये कार्बन का ही एक रूप है जी, मटेरियल है जिसके पास हाई कंडक्टिविटी है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी आसानी से पास हो सकती है, बिजली इसमें से पास हो सकती है। It is a strongest material ever tested, और जितने भी अब तक मटेरियल देखे गए हैं उनमें से सबसे ज़्यादा मजबूत ये ग्रेफीन है जी। It is highly opaque considering the darkness, ये ओपेक है जी, ओपेक का मतलब है इनट्रांसपेरेंट, मतलब अपारदर्शी। जैसे मान लो जी दीवार है, ये दीवार खड़ी है, ये ओपेक है, मतलब एक यहाँ से अगर आदमी इधर खड़ा है तो इधर का नहीं देख सकता ना, ये ओपेक हो गया। और जैसे मान लो जी मिरर लगा है, शीशा आपके घरों में विंडो में शीशा लगा होगा ना, तो यहाँ खड़े आप इधर देख सकते हो ना शीशे में से, मिरर में से, तो ये हो गया ट्रांसपेरेंट, ये ट्रांसपेरेंट हो गया। तो ट्रांसपेरेंट ये होता है जो एक आर पार देखा जा सके किसी चीज़ से, और ओपेक का मतलब है जी इनट्रांसपेरेंट, जिससे नहीं देखा जा सकता। तो ये ओपेक है क्या, आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। One two three two four one two one three four या ऑल ऑफ द अबव। देखो जी फोर गलत है क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है, इसमें लिखा ओपेक, तो ये फोर जहाँ पे जी काट दो, आपका आंसर आ गया ए। ये ग्रेफिन जी कार्बन का एक एलोट्रोप है, एलोट्रोप ये याद रखना, कार्बन का ये एक रूप है जी। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है अपना, आपको बताना जी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस किस किस से हो सकता है, क्या क्या कारण है एंटी माइक्रो माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होता है जी। जैसे कोई दवाई बनी है जी, मान लो टीबी के लिए कोई दवाई है जी, रिफ, रिफेम्सिन का एग्जांपल ले लो, रिफेम्सिन, रिफेम्सिन एक दवाई है जी जो टीबी के पेशेंट को ये टैबलेट दी जाती है जी, गोली है एक। अगर मान लो किसी को एंटी माइक्रोबियल हो गया जी रेजिस्टेंस, उसका मतलब ये जी अब ये दवाई उसको टीबी को ठीक करने में काम नहीं करेगी, तो ये एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बोला जाता है कि अब इसको रेजिस्टेंस हो गया जी। जो एंटीबायोटिक हैं, ये एक एंटीबायोटिक है रिफेम्सिन, एंटीबायोटिक दवाई, मेडिसिन, एंटीबायोटिक ड्रग, तो अब एंटीबायोटिक इस पर काम नहीं करेंगे टीबी को ठीक करने में। तो एक एग्जांपल है कि किसी बीमारी को ठीक करने में काम ना करे जब एंटीबायोटिक, उसे बोलते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। अब आपको ये बताना जी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस किस किस वजह से हो सकता है। मिसयूज और ओवर यूज ऑफ एंटी माइक्रोबियल, अगर एंटीबायोटिक जो ड्रग होती हैं जी उनका मिसयूज करें या जितनी हमें दवाई लेनी है उससे ज़्यादा लें या कम लें, हो सकता है क्या। अगर मान लो जी क्लीन वाटर और हाइजेनिक कंडीशन एनिमल्स के लिए लैक हो, मतलब कमी हो जी कि आप साफ सफाई से नहीं रह रहे हो, उसकी वजह से हो सकता है क्या। या फिर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं जी, वो जो पुअर इन्फेक्शन और डिसीज़ प्रिवेंशन, मतलब पुअर इन्फेक्शन हो और डिसीज़ प्रिवेंशन का जो काम है जी वो बिल्कुल कमी हो उसकी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में, उसकी वजह से हो सकता है कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। आपको बताना जी one two one three two three all of the above, इसका डी आंसर करेक्ट है जी, ऑल ऑफ द अबव सही है। डीएनए प्रोफाइलिंग यूज होती है जी किस किस कामों में। डीएनए आपको पता है जी हमारी बॉडी में 23 पेयर होते हैं जी क्रोमोजोम के, क्रोमोजोम मतलब टोटल 46 हो गए, 23 पेयर तो मतलब 23 जोड़े हो गए, टोटल छियालीस, फोर्टी सिक्स क्रोमोजोम हो गए। इनके अंदर होते हैं जी जीन, और जीन के अंदर होते हैं जी डीएनए, डीएनए सबसे छोटी यूनिट मान लो आप, जैसे ये क्रोमोजोम हो गए, क्रोमोजोम को जूम करोगे आप उसमें जीन मिलेंगे और जीन में ये डीएनए होते हैं जी कुछ ऐसे स्ट्रक्चर के। तो ये बताना जी डीएनए की प्रोफाइल है जो किस किस लिए यूज हो सकती है, डीएनए का किस किस काम में हम पता लगा सकते हैं डीएनए का यूज करके। क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के लिए, मतलब मान लो जी किसी अपराधी का पता लगाना है तो डीएनए से उसका पता लगाया जा सकता है। देखो जी आपके जो बाल है ना, सर के बाल, उनसे भी डीएनए का पता लगाया जा सकता है, आपके डीएनए का, और मैच कराया जा सकता है। अगर जैसे आप मान लो कहीं पे खून करे आए, कहीं पे मर्डर कराए और आपका बाल टूट के गिर गया, तो क्या करेंगे, उस पुलिस क्या करेगी, उस बाल को उठा के ले के जाएगी और साइंटिफिक रिसर्च होगी उस पर। उस पर क्या है जी, डॉक्टर वगैरह देखेंगे ये डीएनए किसका है, और डीएनए फिर जैसे मान लो आप पे सके तो आपका फिर लेके आएंगे जी, आपका सैंपल लेंगे, ब्लड सैंपल या कोई बाल ही ले लेंगे, और फिर आपका डीएनए मैच कराएंगे उस बाल के डीएनए से और आपके बाल लेके डीएनए से। अगर मैच कर गया तो समझोगे क-, अपराध आपने किया है, ऐसे देखते हैं, समझे। तो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के लिए यूज़ हो सकता है, ये तो मैंने बता दिया। अब बताओ जी पेरेंटेज टेस्टिंग के लिए, कि ये पता लगाने के लिए कि ये बच्चा किसका है, या इस, इसके लिए यूज हो सकता है क्या? जीनोलॉजिकल रिसर्च के लिए, जीन की रिसर्च के लिए हो सकता है क्या? एनिमल और प्लांट पॉपुलेशन की स्टडी अध्ययन करने के लिए हो सकता है कि? देखो जी चारों के चारों करेक्ट हैं, सबके लिए हो सकता है डीएनए प्रोफाइलिंग। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है जी क्रिस्पर कैस नाइन एक टेक्नोलॉजी है जी, ये जीन एडिटिंग की टेक्नोलॉजी, ये भी कई बार UPSC दो बार क्वेश्चन पूछ चुका जी इस पे, तिबारा भी पूछ सकता है, नो डाउट। ये टेक्नोलॉजी जीन में एडिट करने के लिए, मान लो जी आपके जीन अभी जैसे हैं और आपके जीन में मान लो कुछ कर दिया जाए, अभी आपकी मान लो ब्लैक आईज हैं, काली आंखें हैं, अगर आपके जीन में मान लो कुछ एडिटिंग कर दी ना, जैसे आप फोटो एडिट करते हो ना, कैमरा से फोटो खींचते हो, अच्छी फोटो बना देते हो, मान लो बुरे से बुरा इंसान हो जी, आजकल फोटो अच्छी आती है सेल्फी लेके, है ना, ऐसे आप एडिट कर देते हो इमेज को, ऐसे ही जीन को भी एडिट किया जा सकता है। आपकी मान लो ब्लैक आईज हैं जी, काली आंखें हैं, अगर आपके जीन में एडिटिंग कर दी ना, आप जैसी आंखें बनाना चाहो बन जाती हैं। जैसे मान लो कोई ब्लू आई बनाना चाहे, नीली आंखें, पीली आंखें, या मान लो ब्राउन आंखें, ऋतिक रोशन जैसी आंखें बनाना चाहें तो हो जाती हैं जीन एडिटिंग से जरिए। ये CRISPR CRISPR Cas nine technology gene editing के लिए ही काम करती है जी, ये जीन एडिटिंग से ही रिलेटेड है। तो आपको बताना है जी ये टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग स्टेटमेंट दी हुई है, कौन सी करेक्ट है। क्रिस्पर टेक्नोलॉजी क्या करती है जी, अलाउ करती है डीएनए सीक्वेंस में अल्टर करने के लिए, मॉडिफाइड जीन फंक्शन को मॉडिफाई करने के लिए। पहला तो मैंने ऑलरेडी बता ही दिया, बिल्कुल सही है। इससे क्या है जी, कोई सिकल सेल एनीमिया है या जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर है, मतलब कोई ऐसी बीमारी जो आनुवांशिक है, माता पिता से बच्चों में जाती है, ऐसी बीमारियों को ठीक करने के लिए ये टेक्नोलॉजी यूज हो सकती है क्या। Gene editing system does not occur naturally in और ऑर्गेनिज्म। जो जीन एडिटिंग सिस्टम है जी, ये अपने आप किसी भी ऑर्गेनिज्म, किसी भी जीव में अपने आप नहीं होता जी, जीन का एडिटिंग होना, ये करेक्ट है क्या? आपको बताना जी, one two one three one only one two three.
देखो जी तीसरा बिल्कुल गलत है। ये हमने कई बार जब कोरोना के बारे में न्यूज़ पढ़ी, उसमें कोरोना ने अपने आप को अभी न्यूज़ में देखा होगा, अपने आप को म्यूटेट कर लिया उसने, मतलब चेंज कर लिया, मतलब ऑर्गेनिज्म ही तो है वायरस भी, एक वायरस ने अपने आप जीन एडिटिंग कर ली अपनी, दूसरी तरह का हो गया। तो ये कह रहा है कि नहीं होता, डज नॉट अकर नेचुरली, मतलब प्राकृतिक रूप से नहीं होता ऑर्गेनिज्म में, तो इसलिए गलत हो जाएगा। तो हमारे पहले दो सही हुए जी, ए आंसर हमारा सही हो जाएगा वन एंड टू। नेक्स्ट है जी आपको बताना है बैक्टीरियोफेगस कुछ समय न्यूज़ में देखा गया है, ये थेरेपी है जी किसके against, multi drug resistance strain होता है जी किसी बैक्टीरिया में, ऑफ मैनी बैक्टीरिया का, उसके अगेंस्ट होता है। जैसे मान लो जी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस का मतलब है जो हमने अभी anti microbial anti microbial resistance पढ़ा ना क्वेश्चन, उसी के, उसी के रिलेटेड है जी। मल्टी ड्रग का मतलब है जब किसी पे कोई ड्रग काम नहीं करती है और वो दवाई मान लो जी ए बी दवाई इस पेशेंट को ठीक करने के लिए, इस बीमारी को, मान लो कोई एक्स बीमारी है जी, और एक्स बीमारी से पहले ए और बी भी अगर ड्रग दी जाए तो एक्स जो डिसीज है बीमारी वो ठीक हो जाती थी, लेकिन अब नहीं हो रही क्योंकि इसमें क्या हो गया जी, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस हो गया स्टेन। तो ये बैक्टीफेरी, बैक्टीरियोफेगस क्या है जी, ये एक थेरेपी है जी जो इसमें दी जाती है, किसी को मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस हो जाता है। तो इसके रिगार्डिंग स्टेटमेंट दी है जी, करेक्ट कौन सी है ये बताना है। These are ubiquitous virus found wherever bacteria exist and can kill bacteria. जी ये बैक्टी बैक्टीरियोफेगस है जी, ये, ये एज ए थेरेपी देखी जाती है। ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जी जो हर जगह मिलते हैं। यूबिक्विटस का मतलब हर जगह ये वायरस वगैरह मिलते हैं, यूबिक्विटस वायरस हैं। और ये क्या करते हैं जी, जहाँ पे भी बैक्टीरिया वगैरह एग्जिस्ट करते हैं उस बैक्टीरिया को मार देते हैं, किल कर देते हैं। They do not contain any R N A D N A and thus can not be infected bacteria. इनमें जी आर एन ए और डी एन ए नहीं पाया जाता बैक्टीफेगरी, बैक्टीरियोफेगस में, तो ये बैक्टीरिया को इन्फेक्ट नहीं कर सकते। तो बताना जी कौन सी करेक्ट है, वन टू दोनों सही दोनों गलत। देखो जी ये दूसरी स्टेटमेंट को इस, इसके अगेंस्ट है, मतलब दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट है, यानी कि दोनों तो सही नहीं है। पहली बिल्कुल सही है जी, ये बैक्टीरिया को मार सकते हैं, लेकिन दूसरी बिल्कुल गलत है, इसमें कहा है आर एन ए डी एन ए नहीं होते। आर एन ए डी एन ए तो होंगे ही ना जी, या तो आर एन ए होगा या डी एन ए होगा, तभी तो कोई जीव रहेगा, जीव में तो होगा ही होगा। तो ये बिल्कुल गलत है जी, ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ हमारा लेक्चर भी समाप्त।